हालो आज की रिडिंग में हम देखने वाले हैं कि वो क्या फील कर रहे हैं अभी इस वक्त आपके लिए ठीक है चलिए देख लेते हैं कि क्या सुबह सुबह वो क्या फील कर रहे हैं आपके लिए देख लेते हैं कार्ट के अनुसार से क्या कार्ट निकल के आते हैं हमारे सामन फिर मैं आपको explain करूंगी अच्छे तरीके से तो अगर आपको हमारे reading पसंद आती है आप चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिए वीडियो को लाइक जरूर कीजिए चलिए देख लेते हैं bottom of the deck the burden का काड है आपके person mentally काफी ज़्यदा परिशानी फिल करते हुए नजर आ रहे हैं याद सुबा सुबा ये person अपने responsibilities अपने जिम्मेवारियां जो इनके कंदे के ऊपर जो बोज है उसके बारे में ये person सोचते हुए नजर आ रहे हैं ये person इतना ज़्यदा सोचते हुए नजर आ रहे हैं कि इनकी जो responsibilities है इनको जो इनकी जो इनके उपर जो burden है ये कैसे कम होगा क्या होगा कैसे कुछ करेंगे हम कि सारी चीज़ जो है ना नॉर्मल हो जाएगी ये person ये सोचते हुए ये मैसूस करते हुए नजर आ रहे हैं आपके person को आज काफी ज़दा सुबा सुबा जो है नकाफी परिशानी फील हुई ठीक यहां पर दिख रहा है जिसे कि ये person जो है हो सकता है कि कहीं जो है travel करने वाले हैं उसके बारे में ये person feel करते हुए दिख रहे हैं कि शायद अगर आप दोनों इस वक्त एक दुसरे के साथ होते तो कितना मज़ा आता है कितना अच्छा लगता एक दुसरे के साथ इस तरीके से खुल के मिलने का बाते करने का या एक जो है न अच्छा time spend करने का कितना अच्छा time था ये ठीक है ये person को ऐसा feel हो रहा है ये person को ये भी लग रहा है जिसे कि आप जो है इनका पूरा-पूरा सांदेते बहुत enjoy करते क्योंकि आप वैसे person हो एक चंचल से सभाव के चंचलता आपके अंदर बहुत जादा है आपके person को ये feel हो रहा था आपके लिए कि कास कास आप होते इनके पास इनके करीब होते तो और और कितना अच्छा होता ठीक है यहाँ पर ये feel करते हुए मैं देख पारे हूं ये person इन सारी चीज़ों को याद करते हुए काफी ज़दा उद परिशान परिशान मुझे नजर आ रहे हैं काफी ज़दा अकेला पन इस person को feel हो रहा था आपके लिए काफी ज़दा अकेला पन यहां पर दिख रहा है कि परसन जहना काफी अकेला पन महसूस करते हुए दिख रहे हैं और इनको याद आया कि शायद अब जो है हम दोनों के विश में वो contact नहीं है उस तरीके से प्याद नहीं है उस तरीके से जो हम दोनों का जो relation पहले था वो अब नहीं है ठीक है यह person बहुत ज़दा उदास हो गया बहुत परिशान हो गया जब इनको ऐसास हुए कि नहीं यह relationship तो बस बस यहीं तक था ठीक है तो यहां पर मैं य परिशन्स में देख पारे हूं यह person मैसूस कर रहे थी कि अपने रिष्टे पे जो हो सकता है वो हम work करें तो क्यों ना यह पॉर्स न यह जो relationship में काफी better ही हो सकता है अगर काम किया जाए पूर्या मन लगन से काम किया जाए तो यह relationship काफी अच्छा हो सकता है काफी अच्छ रिदिंग में, बाँ बाई